गुड मॉर्निंग दोस्त, मैं रणधीर सर। मैं बात कर रहा था Measurement पे, थर्ड सेमेस्टर में जो पढ़ना है आप लोगों का Measurement, उसी पे हम डिस्कशन कर रहे थे। तो लास्ट वीडियो लेक्चर में हमने क्लासिफिकेशन ऑफ Measurement, Measurement को कितने तरह से क्लासीफाइड किया जाता है, इस पे हम डिस्कशन किए थे। हम बात किए थे कि Measurement दो तरह से क्लासीफाइड किए जाते हैं, एक को बोलते हैं indirect method of indirect method of Measurement और एक को बोलते हैं डायरेक्ट मेथड ऑफ Measurement। उसके बाद हमने बताया था कि indirect method of Measurement, sorry, जो डायरेक्ट मेथड ऑफ Measurement होता है वो दो तरह का होता है। एक को बोलते हैं एनालॉग, एनालॉग इंस्ट्रूमेंट बोलते हैं, एनालॉग Measurement बोलते हैं, और एक को बोलते हैं डिजिटल Measurement बोला जाता है। जो एनालॉग Measurement होता है, फिर बताए थे कि ये, ये भी दो तरह का होता है। ये बताए थे कि एक डिफ्लेक्टिंग टाइप होता है और एक नॉन डिफ्लेक्टिंग टाइप होता है। नॉन डिफ्लेक्टिंग कहने का मतलब आपने सिग्नल अप्लाई किया है लेकिन उसमें आउटपुट में कुछ नहीं निकल रहा है। डिफ्लेक्टिंग कहने का मतलब कि आपने सिग्नल अप्लाई किया तो आपको रिजल्ट कुछ ना कुछ मिल रहा है। तो जो डिफ्लेक्टिंग टाइप होता है वो फिर से तीन तरह का होता है, एक को बोलते हैं इंडिकेटिंग, एक को बोलते हैं इंटीग्रेटिंग और एक को बोलते हैं रिकॉर्डिंग। तो आज उसी का डिफिनीशन पे हम डिस्कशन कर रहे हैं। सबसे पहले indirect method of Measurement, indirect method of Measurement किसे कहते हैं, तो थोड़ा सा समझिएगा। पहले एक थोड़ा सा बात को समझिएगा, एक छोटा सा एग्जाम्पल हम ले रहे हैं, पहले उसको समझिएगा, फिर हम सबको सबको समझ में आ जाएगा। सपोज करो, सपोज करो कि हमको निकालना है कि इस, इस, आ, हमको निकालना है कि ये एक रेसिस्टेंस दिया हुआ है आर, और ये आर का वैल्यू क्या है, आर का वैल्यू क्या है, हमको ये निकालना है। What is the value of R, ये जो रेसिस्टेंस है दोस्त, इसका वैल्यू निकालना है कि ये आर का वैल्यू क्या होगा, कैसे करेंगे। तो देखिएगा आपके पास दो मेथड है। पहला मेथड क्या है कि हम जानते हैं कि आर का जो फार्मूला होता है, आर बराबर होता है क्या, तो आर बराबर रो इंटू एल बटा ए होता है। तो यहाँ पर रो क्या है, रो है रेसिस्टिविटी। हम ये देखेंगे कि आखिरकार रेसिस्टिविटी कहने का मतलब कि ये रस, ये जो बना हुआ है ये किस मटेरियल का बना हुआ है, क्या ये कॉपर का है, क्या ये, क्या ये एल्युमिनियम का है, क्या ये लोहा का है। सबसे पहले हम ये पता करेंगे कि ये किस मटेरियल का है। जिस मटेरियल का ये रहेगा उसी के अनुसार से हम वहाँ पर करंट निकाल लेंगे, ये सॉरी रेसिस्टिविटी रो निकाल लेंगे, ठीक है ना। उसके बाद वो स्केल लाएँगे, स्केल ला के इसका लेंथ का Measurement कर लेंगे कि आखिरकार इसका वैल्यू कितना, लेंथ कितना है। फिर एक गेज मीटर लाएँगे और गेज मीटर ला के इसका एरिया का, क्रॉस सेक्शनल एरिया का Measurement कर लेंगे। जब ये तीनों का तीनों Measurement हो जाएगा, तीनों का तीनों मेजर हो जाएगा, रेसिस्टिविटी भी मेजर हो जाएगा, लेंथ भी मेजर हो जाएगा और क्रॉस सेक्शनल एरिया भी मेजर हो जाएगा, तो इस फार्मूला पे अप्लाई कर देंगे, R is equal to rho into L by A के फार्मूला पे हम अप्लाई कर देंगे और अप्लाई करने के बाद हम डायरेक्ट इसका आर का वैल्यू निकाल सकते हैं। पहला मेथड ये है। तो ये जो मेथड है ये जो मेथड है, आप देखिए हमको निकालना क्या है, इसका यूनिट क्या होता है, इसका यूनिट ओम होता है। हम निकाल रहे हैं लेंथ का, लेंथ का यूनिट क्या होता है भाई, मीटर होता है। हम निकालते हैं क्रॉस सेक्शनल एरिया का, एरिया का यूनिट क्या होता है, मीटर स्क्वायर है। लेकिन हमको निकालना क्या है, हमको निकालना ओम है। हमको निकालना क्या है दोस्त, हमको निकालना ओम है। हम निकाल रहे हैं मीटर को, हम निकाल रहे हैं मीटर स्क्वायर को, है कि नहीं। हमको जो चीज़ निकालना है वो डायरेक्टली मेजर नहीं कर रहे हैं, बल्कि, बल्कि जो चीज़ हमको इसमें निकालना है, हमको इसमें रेसिस्टेंस निकालना है, और रेसिस्टेंस को मेजर करने के लिए हम, मेरे पास एक रिलेशन है R is equal to rho into L by A. तो इस रिलेशन में जिस जिस चीज़ का रिक्वायरमेंट होता है, इस रिलेशन में जिस जिस चीज़ का रिक्वायरमेंट होता है, हम उसको मेजर कर रहे हैं और फिर लास्ट में इस फार्मूला पे सेट कर देंगे और कहेंगे कि आर का वैल्यू जो होगा वो आएगा। सपोज कर लो 10 ओम आया तो कहेंगे कि आर का वैल्यू 10 ओम है। तो ये जो मेथड ऑफ Measurement होता है इसको बोलते हैं इनडायरेक्ट मेथड। क्या बोलते हैं इसको? Indirect method. इनडायरेक्ट कौन, क्यों? क्योंकि हमको निकालना है डायरेक्टली आर, लेकिन हम निकाल रहे हैं एल, हम निकाल रहे हैं एरिया। तो ये क्या हो गया, हम डायरेक्टली नहीं निकाल रहे हैं, हम इनडायरेक्ट मेथड से निकाल रहे हैं। वही देखिएगा, तो वही है पहला indirect method of Measurement। Their operation based on measurement of different different physical quantity and apply a constant relation for the desire value of Measurement। इसमें यह काम किया जाता है, इसमें ये काम किया जाता है, इसका ऑपरेशन इस पे बेस्ड है कि अगर आप ये मेजर करना चाहते हैं, आप रेसिस्टेंस को मेजर करना चाहते हैं, लेकिन हम रेसिस्टेंस को मेजर नहीं कर रहे हैं, their operation based on measurement of different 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 physical quantity. हम डिफरेंट डिफरेंट फिजिकल क्वांटिटी का Measurement कर रहे हैं। हमको निकालना क्या था दोस्त, हमको निकालना है रेसिस्टेंस, लेकिन हम निकाल क्या रहे हैं, हम निकाल रहे हैं लेंथ। हम क्या निकाल रहे हैं, हम निकाल रहे हैं एरिया। हम क्या निकाल रहे हैं, हम निकाल रहे हैं रो, रेसिस्टिविटी निकाल रहे हैं। डिफरेंट फिजिकल क्वांटिटी मेजर कर रहे हैं and apply a constant relation. और लास्ट में एक कांस्टेंट रिलेशन होता है R equal to rho into L by A and apply constant relation for desire value of Measurement, for desire value of Measurement निकालने के लिए। समझ में आया सब कोई चीज? तो ऐसा मेथड सुनिए, ऐसा मेथड, ऐसा मेथड जिसमें आपको मेजर करना है कुछ और, और आप उसको बहुत अलग-अलग चीज मेजर, मेजर करके एक रिलेशन से अप्लाई कर देते हैं, उसको बोलते हैं इनडायरेक्ट मेथड। उसको क्या बोलते हैं? इनडायरेक्ट मेथड बोला जाता है, ठीक है ना। डायरेक्ट मेथड किसे कहेंगे? सुनो अब जरा, डायरेक्ट मेथड किसे कहेंगे दोस्त? डायरेक्ट मेथड में यही रहेगा, सुनिए ध्यान से, डायरेक्ट मेथड में यही रहेगा कि अगर आपको रेसिस्टेंस इसके अक्रॉस मेजर करना है तो कुछ नहीं कीजिए, कुछ से कुछ नहीं कीजिए, बाजार में जाइए, बाजार में रेसिस्टेंस को मेजर करने के लिए वो मीटर आता है जिसको बोलते हैं ओम मीटर। क्या बोलते हैं? ओम मीटर। और लाइए और यहाँ पे और यहाँ पर ये पॉइंट टर्मिनल ए हो गया, ये टर्मिनल बी हो गया, और इस टर्मिनल के अक्रॉस ओम मीटर को लाके सटा दीजिए। ये क्या है भाई? ये ओम मीटर है, ओम मीटर है। हम क्या कहें दोस्त, हम क्या कहें दोस्त, सुनिएगा ध्यान से। अगर आपको रेसिस्टेंस मेजर करना है तो पहला तो भाई आप आर निकाल, पहला तो आप एल निकालो, रो ए निकालो, रो निकालो, अगर बाद एगो फार्मूला में लगा दो, उससे निकाल सकते हैं। दूसरा मेथड, आप बाजार यहाँ से उठो, रूम में सुतल रहो और सूत के सीधे सूतो और सीधे उठो और जाओ बाजार में, ठीक है ना। बाजार में जाइए, बाजार से जाके कहिए कि हमको एगो रेसिस्टेंस मेजर करने के लिए इंस्ट्रूमेंट दीजिए। कहेगा कौन सा रेसिस्टेंस, तो कहना कि उसका वैल्यू जो है एक ओम से कम है या एक ओम से ज़्यादा है, इस तरह बताना कि ऐसा वो रेसिस्टेंस है ना जिसका वैल्यू दस ओम तक है, तो वो आपको उस टाइप का रेसिस्टेंस दे देगा, उस, उस टाइप का एगो मीटर दे देगा जिसको बोलेंगे ओम मीटर। लाइए उठा के और एगो ई तार में, एगो ई तार में सटा दीजिए, सटाइएगा बस इसमें इंडिकेट करने लगेगा कि इसका वैल्यू कितना है। This is the, this is the direct method. इसमें क्या कुछ नहीं मेजर कीजिए, जो आप डायरेक्टली मेजर करना चाहते हैं रेसिस्टेंस वो यहाँ से डायरेक्ट मेजर हो जाएगा। यहाँ पर क्या कहते हैं, this is called the direct method of measurement. These instrument give their output directly in terms of, in terms of magnitude for the measurement. जो चीज आप मेजर करना चाहते हैं, जो चीज आप मेजर करना चाहते हैं वो डायरेक्टली इससे आपको मेजर होके आ जाएगा, उसको बोलते हैं डायरेक्ट मेथड ऑफ Measurement। क्या बोलते हैं? Direct method of Measurement। Direct method of Measurement वैसे Measurement को कहा जाता है जिसके द्वारा आपको डायरेक्टली जो चीज मेजर करना है, डायरेक्टली जो चीज मेजर करना है वो डायरेक्ट यहां से मेजर हो जाएगा। ये ओम मीटर लगाइए और आप यहां से मेजर कर लीजिए। इनडायरेक्ट मेथड में क्या था भाई, हमको रेसिस्टेंस निकालने के लिए भाई पहले लेंथ निकालना पड़ा, पहले रसी ओ, ओ, क्रॉस सेक्शनल एरिया निकालना पड़ा, रेसिस्टिविटी निकालना पड़ा। ये तो बड़ी सारा तितिम्मा हो गया, बहुत सारा तितिम्मा हो गया। तो बताओ कौन ज़्यादा अच्छा है, डायरेक्ट मेथड इनडायरेक्ट मेथड वाला ज़्यादा अच्छा है कि डायरेक्ट मेथड वाला? इसमें तो कुछ करने नहीं पड़ा, एगो एकदम सुतल थे, सुत के उठ के गए बाजार, बाजार से गए एगो मीटर खरीद के लाए, दूसरा आदमी मेहनतें करते रह गया, हम डायरेक्ट एगो मशीन लाए खरीद के और धर के जोड़ जाड़ दिए, जोड़ के करंट फ्लो करवा दिए, करंट फ्लो करवा दिए, बस काम खत्म, काम खत्म, डायरेक्टली ये मेजर कर दिया। तो ये दो तरह का Measurement होता है, एक होता है इनडायरेक्ट मेथड और एक होता है डायरेक्ट मेथड। इनडायरेक्ट मेथड में आप जो जिस चीज़ को मेजर करना चाहते हैं बल्कि वो मेजर डायरेक्टली नहीं कीजिएगा, बल्कि डिफरेंट डिफरेंट फिजिकल क्वांटिटी का Measurement किया जाता है और लास्ट में एक कांस्टेंट रिलेशन के साथ उसको आप अप्लाई करते हैं, ठीक है ना, यही काम होता है। लेकिन अब सुनो, अब जरा समझो, ये था ये था डायरेक्ट मेथड। डायरेक्ट मेथड में क्या होगा कि जब इधर से देखिए, इधर से मान लिया कि अब ये काम कैसे करेगा, मान लो कि इसमें करंट फ्लो कर रहा है आई बराबर दो एम्पियर, सपोज कर लो कि इसमें करंट कितना फ्लो कर रहा है, आई बराबर दो एम्पियर। जब दो एम्पियर करंट फ्लो कर रहा है ना जी, तो कुछ ना कुछ करंट इसमें भी जाएगा। सपोज कर लो कि गया कितना भाई, 0.2 एम्पियर गया, तो इधर कितना गया, इधर जाएगा 1.8 एम्पियर, 1.8 एम्पियर है ना। जब इधर जाएगा 1.8 एम्पियर, आपने अप्लाई कितना किया था, दो एम्पियर, तो ये पॉइंट दो एम्पियर इसमें जा रहा है, जा रहा है नहीं, तो इसमें तो पावर का कंजम्पशन हो रहा है। किसमें, डायरेक्ट मेथड में। जो आप डायरेक्टली मेजर करने के लिए इंस्ट्रूमेंट लाए हैं उसमें पावर का कंजम्पशन होगा, पावर का कंजम्पशन होगा। क्यों होगा? क्योंकि ये एक इंस्ट्रूमेंट है, ये एक मशीन है, ये एक इंस्ट्रूमेंट है। तो कोई भी इंस्ट्रूमेंट तभी काम करेगा जब उसमें कुछ ना कुछ पावर का कंजम्पशन होगा। और जब पावर का कंजम्पशन होगा किसी भी चीज़ में, तो हम बताए थे ना, पावर अगर किसी भी चीज़ में कंज्यूम करता है, लॉस होता है, तो उसके द्वारा आपको कभी भी एग्जैक्ट Measurement नहीं मिल पाएगा, एग्जैक्ट Measurement नहीं मिल पाएगा। कहने का मतलब कि जो डायरेक्ट मेथड के द्वारा जो Measurement होगा कभी भी एग्जैक्ट नहीं होगा, कभी भी एक्यूरेट नहीं होगा। लेकिन जो इनडायरेक्ट मेथड ऑफ Measurement होगा एकदम वो हाईली एक्यूरेट होगा। क्यों? क्योंकि इसमें पावर कंजम्पशन होने का चांस बहुत कम होता है। पॉइंट समझिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट, एकदम इंपॉर्टेंट। अभी से लेके तू चाहे जो एग्जाम दे दो, एसएससी जेई का एग्जाम दे दो, जो दे दो, हर कंपटीशन में एकदम सवाल ही पूछेगा कौन सा, कि इनडायरेक्ट मेथड ऑफ Measurement ज़्यादा स्टेबल, ज़्यादा एक्यूरेट रिजल्ट देता है कि direct. Indirect method of Measurement में कोई पावर का कंजम्पशन नहीं होता है। इनडायरेक्ट मेथड ऑफ Measurement में, इनडायरेक्ट मेथड ऑफ Measurement में, इनडायरेक्ट मेथड ऑफ Measurement में कोई पावर का कंजम्पशन नहीं होता है, इसलिए उसका रिजल्ट हाईली एक्यूरेट होता है। जबकि डायरेक्ट मेथड ऑफ Measurement में हम कोई इंस्ट्रूमेंट से मेजर करते हैं जिसके कारण से उसमें पावर का कंजम्पशन होगा, जिसके कारण उसमें कभी भी हाईली एक्यूरेट, एक्यूरेसी कभी भी ज़्यादा नहीं मिलेगा, इसमें एरर मिलेगा ही मिलेगा। देखिएगा next point, they contain less number of moving mechanical part, so power consumption is very low. इसमें मूविंग मैकेनिकल पार्ट नहीं होता है, किसमें, इनडायरेक्ट मेथड में, इसीलिए इसमें, इसीलिए इसमें पावर का कंजम्पशन बहुत ही कम होता है, है ना, पावर कंजम्पशन बहुत ही कम, कम होता है। जबकि डायरेक्ट मेथड में हम देखिए, they contain more number of moving mechanical part, so power consumption is very high. जबकि अभी देखिए ओम मीटर, ओम मीटर में पावर का कंजम्पशन होता है, क्यों? क्योंकि इसमें मूविंग मैकेनिकल पार्ट लगा हुआ है, इसमें स्प्रिंग लगा रहता है, वो घूमता है, कांटा लग, पॉइंटर लगल है, वो घूमेगा, घूमेगा तो भाई फ्री में थोड़ी घूमेगा, कहीं ना कहीं से तो एनर्जी लेगा तब घूमेगा।
इसमें ये ये पॉइंटर जो लगा हुआ है, पॉइंटर एक पॉइंट से डिस्प्लेस करेगा, तो डिस्प्लेस क्या ये फ्री में कर जाएगा? फ्री में तो करेगा नहीं। क्यों नहीं फ्री में करेगा? क्योंकि इसमें फ्री में तो करेगा नहीं, तो ये एनर्जी लेगा। एनर्जी कहाँ से लेगा? तो यही वाला नहीं, एनर्जी का कुछ पार्ट इसमें जाएगा जी। तो ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो डायरेक्ट मेथड होता है, डायरेक्ट मेथड होता है उसमें more number of moving mechanical part लगा हुआ रहता है इसमें, इसलिए इसमें पावर कंजम्पशन हाई होगा। हम फर्स्ट क्लास में बताए थे इसेंशियल क्वालिटी ऑफ इंस्ट्रूमेंट में, स्टैंडर्ड इंस्ट्रूमेंट में, कि जिसमें पावर का कंजम्पशन होगा वो कभी भी एक्यूरेट रिजल्ट नहीं देगा, है ना। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भाई लो लो पावर कंजम्पशन है। यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, due to low power consumption result of measurement is highly accurate और लेस एरर, और less error due to, due to low power consumption, power consumption कम होने के वजह से, due to low power consumption, due to low power consumption, power consumption कम होने की वजह से रिजल्ट ऑफ Measurement, जो Measurement का जो रिजल्ट होगा इज हाईली एक्यूरेट, बहुत अधिक एक्यूरेट होगा और लेस एरर, उसमें एरर आने का चांसेस बहुत कम होगा, है ना। नेक्स्ट पॉइंट समझिएगा, वही देखिएगा डायरेक्ट मेथड में देखिएगा, due to high power consumption, इसमें तो भाई लगल है वो इंस्ट्रूमेंट डायरेक्ट में, जब इंस्ट्रूमेंट लगल है तब पावर कंजम्पशन क्या होगा, हाई होगा। Result of Measurement contain very less accurate, तो इसीलिए इसका जो रिजल्ट होता है वो काफी, मतलब वेरी लेस, बहुत कम एक्यूरेट होता है, एंड मोर एरर, इसमें एरर बहुत ही ज्यादा होता है। याद रखिएगा, आप अगर इंस्ट्रूमेंट का इस्तेमाल कर रहे हैं, आप अगर इंस्ट्रूमेंट का इस्तेमाल कर रहे हैं किसी भी चीज को मेजर करने में, आप अगर इंस्ट्रूमेंट का इस्तेमाल कर रहे हैं किसी भी चीज को मेजर करने में, तो उसमें पावर कंजम्पशन होगा, जिसके कारण से उसमें एरर आपको हाई मिलेगा। जबकि अगर आप इंस्ट्रूमेंट का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं तो इसमें पावर कंजम्पशन होने का चांसेस बहुत कम है और रिजल्ट क्या होगा, रिजल्ट हाईली एक्यूरेट होगा, है ना। नेक्स्ट पॉइंट समझिएगा, देखिएगा नेक्स्ट इसका देखिएगा, indirect method, indirect method of Measurement is also called absolute method of Measurement. Indirect को एब्सोल्यूट मेथड ऑफ Measurement बोला जाता है। इनडायरेक्ट का दूसरा नाम एब्सोल्यूट मेथड ऑफ Measurement होता है, जबकि डायरेक्ट मेथड ऑफ Measurement को हम सेकेंडरी बोलते हैं। Direct method of Measurement is also called secondary method of Measurement. क्या बोलते हैं इसको? Secondary, secondary method of Measurement बोलते हैं। This is called the secondary method of Measurement, जबकि इसको क्या बोलते हैं, एब्सोल्यूट मेथड ऑफ Measurement बोलते हैं। तो इसमें देखिएगा बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है। पहला कि इसको एब्सोल्यूट बोला जाता है और इसको सेकेंडरी बोला जाता है। इसमें कंपटीशन में पूछता है जी, इसमें कंपटीशन में पूछता है। आप देखिएगा एसएससी का क्वेश्चन बैंक खरीदना, देखना, ठीक है ना। नेक्स्ट देखिएगा, ये जो इनडायरेक्ट मेथड होता है वो हाईली एक्यूरेट और लेस एरर होता है, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है।
हाईली एक्यूरेट और लेस एरर होता है। इसमें देखिएगा रिजल्ट कंटेन लेस एक्यूरेट, ये देखिएगा लेस एक्यूरेट और मोर एरर, सारा पॉइंट इंपॉर्टेंट है, लेस एक्यूरेट और मोर एरर, यही एकदम इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इंपॉर्टेंट कहने का मतलब कि एकदम कंपटीशन में आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्त, याद रखिएगा। अगर छोड़ दीजिएगा तो एग्जामिनेशंस नहीं क्लियर होगा, कंपटीशन में के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इनडायरेक्ट मेथड ऑफ Measurement में एकदम याद रखिएगा कि ये हाईली एक्यूरेट होता है, लेस एरर, इसमें एरर कम मिलेगा। डायरेक्ट मेथड ऑफ Measurement में ये लेस एक्यूरेट होता है, मोर एरर, एरर गलती होने का चांस ज्यादा रहेगा। इसको बोलते हैं एब्सोल्यूट मेथड ऑफ Measurement और इसको बोलते हैं सेकेंडरी मेथड ऑफ Measurement. एक बात और याद रखिएगा, हालांकि ये पूछने का चांसेस कम रहता है, इनडायरेक्ट मेथड में less number of moving mechanical part होता है, इनडायरेक्ट मेथड में less number of moving mechanical part होता है, जबकि डायरेक्ट मेथड में more number of, more number of, more number of moving mechanical part होता है, मूविंग मैकेनिकल पार्ट होता है, है ना, more number of moving mechanical part होता है। जितना पॉइंट हम गोल गोल घेरे हैं सब इंपॉर्टेंट, सारा कंपटीशन में सब एग्जाम में पूछा करता है, ठीक है। आज इतना ही दूर तक रहने देते हैं, थोड़ा सा हमको इधर उधर से नॉइज आ रहा है, ठीक है ना, हम इतना ही दूर तक रहने देते हैं, फिर नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे तब उसमें हम आगे बात करेंगे, लेकिन अभी इतना ही दूर तक। मन से लिखिएगा पूरा का पूरा डिफिनीशन, हर चीज़ अच्छा से कीजिएगा, ठीक। Thank you, आज इतना ही दूर तक। ये, ये लिखने का यहाँ पे ज़रूरत नहीं है, आप समझने के लिए लिख सकते हैं, आप समझने के लिए लिख सकते हैं, लेकिन ये जो एग्जाम्पल्स है, ये एग्जाम्पल्स को आप कहीं भी लिख सकते हैं, ठीक है। ये एग्जाम्पल को हम समझ, जितना भी पॉइंट को हम अंडरलाइन किए हैं, गोल घेरे हैं, सब इंपॉर्टेंट, इस, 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 इसके लिए, इसके लिए सब इंपॉर्टेंट, ठीक। Thank you, इतना ही दूर तक, फिर हम आगे बात करेंगे।